हेली श्टुडेंट मैं मुर्त वमर आप सभी का आपके प्यारे यूट्यूब चैनल में स्वावत करता हूँ दोस्तों आज किस वीडियो के जो हमारा टोपिक है वे है रीती काल की पिर्मुख विसे इस्ता हैं तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको किलास 10 एंस इस्ता हैं किस प्रकार से लिखेंगे आज किस वीडियो में मैं आपको ये सारी बाते बताने वाला हूँ तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सबीसे रिक्वेश्ट है यदि आपने अभी तक हमारे यूट्योब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब करतीजे तथा उसके आगयों कि पहला इगे टी भी प्रेस करतीजे ताकि दोस्तों जब भी मैंने वीडियो अप्लोड करूँ उस वीडियो की नोटिक्रिशन आपको सबसे पहले मिल सके तो शुरू करते हैं दोस्तों आज किस वीडियो को तो दोस्तों आपके क्लास 10th NCRD के हिंदी के बोर्ड एक्जाम में परस्ण लिखा हुआ आएगा ये क्लास 10th हिंदी के बोर्ड एक्जाम में दोहजार पार है, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठार, उन्नीस, पीस, एकिस, बाईस और तेज़ के बोर्ड एक्जाम में आया है इसलिए दोस्तों ये कोशन बहुती इंपोर्टेंट कोशन है तो आपको ये कोशन बहुती ध्यान से अच्छे से समझना है ठीक है दोस्तों, तो आपके क्लास 10th हिंदी के बोर्ड एक्जाम में कोशन लिखा हुआ आएगा रीती काल की पिर्मुख परवर्दियों या विशेष्टाओं पर संचिप में प्रकास डालिए अब दोस्तों आप इसको उत्तर किस परकार से लिखेंगे देखें आपको पहले लिखना है उत्तर और उत्तर में आपको लिखना है रीती काल की पिर्मुख परवर्दियों या विशेष्टाओं निम लिखित हैं आपको पहले इत्तर में ये चीज लिखनी है फिर दोस्तों आपको नमबर वन पॉइंट आलना है और उसमा आपको लिखना है रीती या लक्षण गरंतु की रचना तो दोस्तों रीती काल में सबसे ज़्यादा लक्षण गरंतु की रचना की गई थी तो यह रीती काल की पिर्मुग विसेस्ता है पहली पिर्मुग विसे जा रहा था, मतलब दोहे में, कवीता में, छंद में सरंगार रस सबसे अधिक पाया जा रहा था, सबसे ज़्यादा सरंगार रस का प्रियोग किया जा रहा था, तो रीतिकाल में सरंगार रस की प्रधानता थी, ठीक है दोस्तों, तो ये रीतिकाल की दूसरी प्रमुग विश कैसे हैं तीसरे पौिंट दोस्तों आपको लिखना है कावे में कला पक्ष की प्रधान था तो दोस्तों रीत इकाल में हुआ क्या था कि कावे में जो भी दोहे लिखे जा रही थे छंड़े लिखे जा लिखी जा लही थी उन समय कला पक्ष सबसे ज़्यादा पाया जा रहा था कला पक्ष के सबसे ज़्यादा प्रियोग किया जा रहा था अब दोस्तों आप कहेंगे कला पक्ष होता क्या है तो दोस्तों कला पक्ष हम उसे कहते हैं जिसमें अलेंकार का प्रियोग किया जाता हो रस का प्रियोग किया जाता हो म कावे में क्या हो रहा था, रीतिकाल के कावे में, कलापक्ष का सबसे ज़्यादा प्रियोग किया जा रहा था, तो रीति काल में क्या हुआ था कि कावे में कलापक्स की प्रिदानता थी ठीक है दोस्तो अब दोस्तो आपके ये पता चल गिया होगा कि कलापक्स होता क्या है दोस्तो चोथी प्रमुक्स जेशता ही मुक्त कावे की प्रमुक्ता तो दोस्तो रीती काल में मुक्त काबे की प्रमुक्ता थी ये रीती काल की चोथी प्रमुक्ता थी पांच में ये दोस्तो ब्रज भासा का चर्मोत कर्स तो दोस्तो रीतिकाल में हुआ क्या था कि रीतिकाल में जितने भी कापे में भासा लिखी जारी थी उन भासाओं में ब्रज भासा का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जारा था दोस्तो कहने का मतलब ये है कि कापे में जो दोहे चंद अलेंकार लिखे जा रहे थे उन दोहे चंद अलेंकार को लिखने के लिए ब्रजभासा का सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जा रहा था उन सम्में ब्रजभासा सबसे ज़्यादा पाई जा ली थी दोस्तो छटी पिर्मुक विसेशता है प्रकर्ति का उद्धीपन रूप में चित्रण तो दोस्तो रीती काल में हुआ क्या था कि प्रकर्ति का उद्धीपन रूप में चित्रण किया जा रहा था अब दोस्तो आप कहेंगे कि उद्धीपन रूप क्या होता है तो दोस्तों प्रकर्ति के जो वाहे बातरवरण में होने वाली जो किरियाएं हैं उनका चित्रन करने को ही उद्धिपन रूप कहा जाता है तो उस समय के जितने भी कभी थे उन्होंने प्रकर्ति के वाहे बातवरण में होने वाली जितनी भी किरियाएं हैं उनका चितरन किया तो ये रीतिकाल की छटी पिर्मुक विशेषता है प्रकर्ति का उद्धिपन रूप में चितरन दोस्तो साथी G perspective है दोह, सवैया, कविता, छंदों की परचूरता तो दोस्तो देखे रीतिकाल में हुआ था कि रीतिकाल में दोह सबसे ज़ादा लिखी गई थी कविता सबसे ज़ादा लिखी गई थी छंदों का सबसे ज़ dysfunction किया गया था ठीक है रचना दोस्तों जितने भी रीतिकाल में शुक्तिया लिखी गई थी वो नीती के अनुसाल लिखी गई थी तो ये इसकी आठमी फिरुक विसेश्था है नीती परक शुक्तियों की रचना तो दोस्तों इस तरीके से आपको रीतिकाल की जो फिरुक पवर्दियां ये विसेश हैं इस तरीके से क्लास तैंत हिंदी के बोड़ एक्जाम में आपको लिखनी है और दोस्तों यह प्रशन दो नंबर का आएगा यह भी आपको ध्यान रखना है तो बहुत ही इंपोर्टेंट प्रशन है तो दोस्तों यह आपको हमारी वीडियो पसंद आया तो लाइक सब्सक् कीजे दोस्तों आपको हमारी वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद है